बिग बोस शो हमेशा से चर्चाव में रहा है इसे बहुत टी आरपी मिलती है और क्यूंकि इस शो को बहुत से लोग देखते हैं यही कारण है कि लोग अपनी फिल्म का प्रोमोशन भी यहां करने आते हैं हर सीजन में स्टार्ज आते हैं और अपनी फिल्म का प्रोमोशन करते हैं लेकिन इस बार बिग बोस में अपने फिल्म का प्रोमोशन करने एक खास महमान आई है और वो महमान कोई और नहीं सलमान की एक्स गर्फरेंड काटरीना कैफ है लेकिन अब काटरीना की शादी हो चु इस शनिवार वीकेंड के वार में आक्ट्रिस काट्रीना कैफ अपनी फिल्म फोन भूत का प्रमोशन करने पहुची। इस दोरान उन्होंने होस्ट सल्मान खान से कई भूतिया सवाल पूछे। शो में काट्रीना कैफ ने सबसे पहला सवाल पूछकर सल्मान को अपने गाने टिप टिप बरसा पानी बन कर खूब न चाया। इसके बाद काट्रीना कैफ ने सल्मान से पूछा कि अगर मौका मिले तो वो किस पर स्पाई यानि जासूसी करना चाहेंगे। जिसका जवाब भी सल्मान ने बड़े मज़ेदार अंदाज में दिया। सल्मान कहते हैं एक बंदा है उसका नाम है विकी कोशल। काट्रीना ने पूछा क्यों तो सामने से जवाब आया क्यूंकि वो काफी लविंग है, केरिंग है, डेरिंग है और उसके बारे में बात कर रहा हूँ, आप भी बलशिंग है। अपने पती का नाम सुनकर काट्रीना कैफ सच में श हुई थी। साथ-साथ कहा ये भी जाता है कि अभी भी सल्मान के दिल में काट्रीना के लिए सौफ्ट कॉर्नर है। यही कारण है कि जब काट्रीना अपने एक्स और दोस्त सल्मान से शादी के बाद मिली तो फैंस में अलग से एकसाइटमेंट देखने को मिली। अब आप सल्मान चतुरवेदी भी पहुँचे थे। जहां दोनों एक्टर्स ने फिल्म अंदाज अपना अपना के एक सीन को सल्मान के सामने करके दिखाया। इसके अलावा घर वालों को भी सल्मान ने जटका दिया। जहां गौतम विस को कैप्टन बनने का मौका मिला लेकिन शर् खाया की सौंदर्या का प्यार और शालीन की दोस्ती उनके लिए असली नहीं है। फिलाल अगला एपिसोड देखने के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं।